यहाँ उपनिषदों के आधार पर अद्वैत के तीनों आयामों के स्वरूप पर विचार करना उपयुक्त होगा। अद्वैत के तीन आयाम, आत्मा परमात्मा का अद्वैत, ब्रह्मा और जगत का अद्वैत, आत्मा और जगत का अद्वैत। आत्मा परमात्मा का अद्वैत। अनेक महाकाव्यों के माध्यम से आत्मा परमात्मा के अद्वैत का प्रतिपादन किया गया है। बृहदारण्यक उपनिषद में अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही ब्रह्मा हूँ, महाकाव्य के माध्यम से जीवात्मा को ही परमात्मा बताकर आत्मा परमात्मा की तात्विक एकता या अभिन्नता का निरूपण किया गया है। इसी प्रकार गुरु द्वारा शिष्य के इस आत्मबोधन में भी आत्मा परमात्मा का अद्वैत निरूपित हुआ है, जिसमें गुरु शिष्य से कहता है कि तत्वमसि अर्थात तुम ही वह ब्रह्म हो। इस माध्यम से आत्मा को ही परमात्मा बतलाकर जीवात्मा की सत्ता, महत्ता और उत्थान की अनंत संभावनाओं के क्षितिज उद्घाटित किए गए हैं। इसमें मानव की अंतर्निहित ऊर्जा की अभिव्यक्ति के असंख्य आलोक पथों की ओर संकेत किया गया है। यहाँ सामान्य मानव को दिव्यता से मंडित करके असाधारण गौरव प्रदान किया गया है। ऐसा ब्रह्मस्वरूप व्यक्ति कभी कोई अनैतिक या अभद्र व्यवहार नहीं कर सकता। वह सदैव सच्चाई, अच्छाई और सदाचार का सन्मार्ग ही अपनाता है और आत्मोत्थान के साथ ही परिवार, समाज, राष्ट्र और मानवता के मंगल विधान में अपना भरसक योगदान देता है। सोहम अर्थात वह परमात्मा मैं हूँ, मैं भी आत्मा परमात्मा के अद्वैत का निरूपण हुआ है। अपनी अंतर्निहित दिव्यता के बोध से मनुष्य का पूरा जीवन अर्थ और काम की लिप्साओं से ऊपर उठकर धर्म और मोक्ष की दिशा में अग्रसर रहता है। मन के सारे विकार मिट जाते हैं, जीवन सदाचार की पद्धति में ढल जाता है। भारत माता की जय।